स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे DJI microphone के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो DJI microphone ये समझिए जैसे Rode Wireless GO II था, एग्जैक्टली वही है DJI microphone, यानी कि दो माइक्रोफोन स्टीरियो लेफ्ट और राइट आपको एक रिसीवर के साथ मिलेगा। तो यानी कि दो अलग-अलग, आप चाहें तो एक से साथ भी काम कर सकते हो, उसमें आपको सेफ्टी बेनिफिट मिलेगा। दो के साथ काम करें तो मान लीजिए इंटरव्यू कर रहे हैं तो एक पर्सन ए पर्सन बी रहेगा और दोनों एक ही में रहेगा, जिससे आप अपना camera में डेटा फीड कर सकते हैं या कंप्यूटर में यूएसबी का इस्तेमाल करके या मोबाइल फ़ोन में। तो ये इसमें इनबिल्ट माइक्रोफोन है, यानी कि जो दो रिसीवर्स हैं ये दोनों में ट्रांसमीटर है, ट्रांसमीटर में माइक्रोफोन है, आपका काम हो जाएगा। उसमें लॉकिंग डेड कैट भी दिया हुआ ताकि अगर आप हवा वाले जगह पे हैं तो वो डेड कैट लगा के हवा भी कम कर लें, या आपको है कि छिपाना चाहते हैं तो जनरली लोग लेवलियर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो लेवलियर भी इसमें लग जाता है, तो उसका भी कोई दिक्कत नहीं है। इसका दाम करीब तीन सौ डॉलर, अभी ये लॉन्च नहीं हुआ है, ये जनवरी के मतलब मिड जनवरी में आना चाहिए मार्केट में। तो इसका टारगेट प्राइस है थ्री हंड्रेड से थोड़ा ज़्यादा होगा, तो ये समझ लीजिए इसका दाम थोड़ा सा ज़्यादा है Rode Wireless GO II के कंपेयर में। मतलब Rode Wireless GO II से अगर आप कंपेयर करना चाह रहे हैं तो इसका दाम दस बीस परसेंट थोड़ा ज़्यादा होगा। और ये चार्जिंग केस के साथ आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो आइए समझते हैं। तो इसके Design में देखते हैं। Design में यह है कि इन्होंने बस Rode Wireless GO II को देखा और बोला कि लोगों का क्या-क्या शिकायत है, वो सारे शिकायत को एक एक करके हटा दिया। सबसे पहला बात शिकायत था Rode Wireless GO II में आधा ज़्यादा चीज़ के लिए आपको ऐप चाहिए और मतलब कोई भी चीज़ ईजिली इंटरफेयर मतलब चेंज नहीं कर सकते। इसमें ये जो स्क्रीन दिया गया है ये टच स्क्रीन है, यानी कि आप आराम से उसी में सारा सेटिंग्स कर सकते हैं, आपको कोई ऐप की ज़रूरत नहीं है, कोई एक्सटर्नल करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे सीधे हो सकता है। और इसमें हेडफोन आउटपुट भी है, जो कि आपको आराम से मान लीजिए आपके camera में हेडफोन आउटपुट नहीं तो उसका आउटपुट का इस्तेमाल करके आप काम कर सकते हैं, वो भी काफ़ी काम है। और स्वैपेबल जैक्स दिया गया है, यानी कि जो रिसीवर है, रिसीवर के लिए आपको तीन अडाप्टर दिया जाएगा। पहला अडाप्टर होगा जो कोल्ड शू अडाप्टर होगा, आप उसको लगाइए और आराम से camera के ऊपर लॉक कर लीजिए। दूसरा आ, आपको एक लाइटनिंग का अडाप्टर दिया जा रहा है, ये आईफोन्स वालों के लिए, जिनको पास आईफोन है वो इसमें स्लॉट करें, रिसीवर में पीछे का जो जगह है उस पर स्लॉट करें, आईफोन में लगा दें, काम खत्म, और लोड लेने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन हाँ, साइड इफेक्ट आईफोन का मतलब ऑब्वियसली आउटडेटेड technology है, तो आ, उसमें सिर्फ मोनो ऑडियो जाता है, स्टीरियो नहीं जाएगा, वो आईफोन का लिमिटेशन है। फिर अगर आपके पास एंड्रॉयड है या पीसी है तो आप इसमें यूएसबी सी वाला पोर्ट लगा के आराम से डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तब आप मतलब अगर मान लीजिए कोई लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं, WIRELESS MIC इस्तेमाल करना चाहते हैं, ये भी कर सकते हैं। तो ये बात समझ लीजिए, आपके पास जैक है, आराम से काम करेगा। और या तो नॉर्मल camera के लिए आपके पास आराम से जो के, मतलब हेडफोन केबल है, माइक्रोफोन केबल का इस्तेमाल करके ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और मैग्नेटिक माउंट को भी अच्छे से बनाया गया है, सारे अ, ट्रांसमीटर में मैग्नेटिक माउंट है, यानी कि जैसे आजकल मैग्नेट का काफ़ी जो इस्तेमाल होने लगा है, तो वही समझिए एक छोटा सा मैग्नेट है जो आप बाहर लगाइए, अगर मान लीजिए आप ब्लैक कोट पहने हैं तो तो दिखेगा भी नहीं ब्लैक, और इसको आप कॉलर के अंदर से ऐसा छिपा सकते हैं कि दिखे नहीं और ट्रांसमीटर अंदर के साइड रहेगा, तो camera में बहुत दिखेगा नहीं। काफ़ी लोगों के लिए फ़ायदेमंद है, काफ़ी लोग के नहीं यार वो उतना वो, वो छिपाने की भी ज़रूरत नहीं है, वो आप पे ये मतलब एक यूज़फुल चीज़ है जो आपको और चीज़ में भी काम कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई आप फ्रिज व्रिज के पास कोई किचन व्लॉग कर फ्रिज पे लगा दिए, वो भी काम आ सकता है, वो आप पे मैग्नेटिक माउंटिंग है, उतना इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, लेकिन ये थोड़ा होता है जब ज़रूरत पड़ेगा तो आप बोलेंगे वाह मेरा आपका लाइफ आसान हो जाएगा। और ये इंडिपेंडेंट रिकॉर्डर के तौर पे भी रिएक्ट कर सकते हैं, यानी कि मान लीजिए अगर आप आ, कुछ सोच रहे थे और आपके मन में एक अरे यार ये आइडिया आया है, आप इसी में अच्छा से ऑडियो रिकॉर्ड कर लीजिए और उसको बाद में मतलब वॉइस ओवर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑडियो पॉडकास्ट के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो करना कीजिए। इंडिपेंडेंट रिकॉर्डर की तरह काम करेगा। ऐसा नहीं है कि रोड वाला लिमिटेशन नहीं दिया गया है कि वो हमेशा कनेक्टेड हो तभी वो आउटपुट करेगा, रिकॉर्डिंग नहीं करेगा, क्योंकि ट्रांसमीटर जो है ट्रांसमीटर के अंदर इन बिल्ट एट जी बी का मेमोरी है, तो वो अराउंड ऑलमोस्ट फिफ्टीन आवर्स तक का रिकॉर्डिंग अपने अंदर रख सकता है और रिकॉर्डिंग लूप होते जाता है। ये बस ज़रूर समझे कि आप रिकॉर्डिंग कर दिया तो ऐसा नहीं कि उसका फिर रिकॉर्डिंग नहीं करेगा उसके ऊपर, वो ओवरराइट करते चला जाता है, तो आपका पुराना फाइल हटते चला जाएगा। तो समझिए पंद्रह घंटे का लास्ट पंद्रह घंटा ही रहता है, उसके पहले क्या हुआ वो डिलीट करते चला जाएगा। ये मतलब रोड में भी यही होता है, और ये अगर आप लोग डैश कैम के साथ एक्सपेरिमेंट किए उसमें भी यही होता है कि पिछला सारा फुटेज डिलीट होते जाता है। अब यहाँ पे समझिए कि सबसे कॉमन इसका कंपैरिजन हो रहा है रोड से, तो रोड में यही समझिए कि रोड में इन्होंने काफ़ी चीज़ सुधारा था रोड वन से रोड टू के बीच में, लेकिन कुछ कुछ चीज़ अजीब था। सबसे अजीब बात है इनका ये जो ऐप डाल दिया गया था, रोड सेंट्रल ऐप जो दिया था, ये बहुत बड़ा फजीहत था। कारण था कि आपने बहुत अच्छा काम किया कि माइक्रोफोन मतलब ट्रांसमीटर जो है उसके अंदर एक बैकअप ट्रैक है, बहुत अच्छी बात है, ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी वायरलेस ट्रांसमिशन सिस्टम हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, कभी ना कभी भी सिग्नल ड्रॉप होता है, तो उस टाइम आपका रिकॉर्डिंग ख़राब ना हो, बैकअप रिकॉर्डिंग रहेगा बल्ले बल्ले। लेकिन उसे ट्रांसफ़र कैसे करेंगे, वो बैकअप रिकॉर्डिंग जो है ट्रांसफ़र कैसे करेंगे, उसके लिए आपको खास तौर का U S B C cable चाहिए, यानी कि जो रोड के साथ आता है। Normal U S B C cable बहुत लोगों को शिकायत आ रहा है कि नहीं काम करता है, वो लीजिए, फिर ये ऐप में डालिए और फिर ऐप में ऑडियो निकालिए। अब यहाँ तक तो ठीक ही लग रहा है, लेकिन बात है कि ये बिना इस ऐप के आपका कुछ होगा नहीं, मतलब आपके कंप्यूटर मान लीजिए किसी दूसरे फ्रेंड के कंप्यूटर में या वीडियो एडिटर का कंप्यूटर में आप लगाए, वो काम नहीं करेगा। It's like भाई ये app Rode central app install करो तभी आप फाइल निकाल पाओगे। और फाइल इतना ऐप लिखवाए भी, इसके बाद अभी भी इसमें ये प्रॉब्लम है कि एक एक करके ही आप ऑडियो फाइल निकाल सकते हैं, पूरा का पूरा सारा ऑडियो फाइल एक साथ नहीं निकाल सकते, मतलब कि होता है ना कि बल्क ट्रांसपोर्ट कर दो, वो भी नहीं करने देते। तो ये जेन्युइनली अजीब सिस्टम था। तो DJI ने किया है कि इसे फ्लैश स्टोरेज के तौर पर भी, मतलब आप कनेक्ट करेंगे ऐसा लगेगा जैसे आपने एसडी कार्ड कनेक्ट कर दिया, काम खत्म, लोड मत लीजिए, जितना एक फाइल निकालना एक निकालिए, दस निकालना दस निकालिए, पूरा जो करना फॉर्मेट पर्च करना जो करना कीजिए। प्लस रेंज में इंप्रूवमेंट किया गया है। हाँ, लेकिन ये मत समझिए कि हर जगह कह रहे कि रोड से डबल बेटर है, उतना बेटर नहीं है, थोड़ा सा ज़रूर बेटर है आपको, मतलब इंडोर के मामले में खास करके दीवार वाल के आर पार जाने में हर मामले में रोड से बेटर परफॉर्मेंस लोगों का टेस्टिंग में आ रहा है, और इंटरफेरेंस टॉलरेंस भी थोड़ा अच्छा है।
लेकिन फिर भी इसीलिए बैकअप ट्रैक हमेशा दिया जाता है, कोई भी ऐसा वायरलेस सिस्टम नहीं बनाया जाता। सोचिए नासा का लाइव स्ट्रीम हो रहा है जेम्स वेब टेलीस्कोप का, उसका भी सिग्नल ड्रॉप कर रहा है, तो वो लोग तो मेंटेन कर ही नहीं पा रहे, तो रोड क्या कर लेगा या DJI क्या कर लेगा। तो ये समझ लीजिए इंटरफेरेंस हर चीज़ में हो सकता है, टॉलरेंस हर चीज़ का ब्रेक कर सकता है, लेकिन बैकअप उसी लिए रहता है। और बैकअप को ईजी टू यूज़ कर देना बहुत फ़ायदेमंद रहता है। और सबसे बड़ा दिक्कत है रोड के साथ आप ले ले रहे हो, सबसे अच्छा USB-C है बल्ले बल्ले, लेकिन आपका तीन डिवाइस है जो आपको चार्ज करना पड़ सकता है। मान लीजिए अगर आप camera है, आपके पास मोबाइल, आप कहीं निकले हैं थोड़ा व्लॉगिंग व्लॉगिंग के लिए, पता चल रहा चार पाँच USB पोर्ट्स चाहिए, तब जाके आप सारा चीज़ एक साथ चार्ज करेंगे। तो रोड के केस में आप इस तरह का थर्ड पार्टी बॉक्स खरीद सकते हैं जिसमें आपको सारा एक ही जगह पर डाल दिया, एक USB केबल से काम करेगा। अब बात है कि ये बहुत ज़रूरी चीज़ है व्लॉगिंग व्लॉगिंग के लिए, मतलब काफ़ी आपका स्ट्रीमलाइन कर देता है। और बहुत सारी और कंपनी जिन्होंने ये सेटअप बनाया, मतलब टू माइक्रोफोन वन रिसीवर वाला सेटअप बना रहे हैं, Rode Wireless GO II जैसा सब बनाए थे, लेकिन रोड ने नहीं किया था। और DJI इकलौता है जो फर्स्ट पार्टी कंपनी के तौर पे कहें, मतलब टीयर वन मैन्युफैक्चर के तौर पे कहें, जो इस तरह का technology बाय डिफॉल्ट बना रहा है। आपको बाहर से नहीं खरीदना, आपको ZGC जेन <laughs> भगवान जाने कौन कंपनी, इसकी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये DJI आपको खुद दे दे रहा है। तो हर मामले में, मतलब अगर आपके पास कभी भी चॉइस है कि रोड या आ, मतलब DJI, तो DJI ही आपको ज़्यादा सूट करेगा। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि इंडिया में आने के कारण टैक्स के उसके कारण थोड़ा सा बहुत ज़्यादा अंतर हो सकता है। जैसे अभी मैंने रोड चेक किया, रोड का प्राइस आ रहा है थर्टी थाउजेंड, इसका दाम हो सकता है कि थर्टी फाइव या फोर्टी हो जाए, तो थोड़ा लोगों को चुभेगा। लेकिन अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, हर मामले में आपको यही DJI ही बेटर सूट करेगा। ये पहली बार मैं देख रहा हूँ कि एकदम आंख मूंद करके, और फिर लोग कहेंगे इसका लेटेंसी थोड़ा सा बेटर है, वो थोड़ा सा बेटर है। ट्वेंटी सेकंड के मिली सेकंड के अंदर का लेटेंसी आपका कान ऑटो एडजस्ट कर लेता है, मतलब आपका दिमाग में वो है प्रोटोकॉल बना हुआ है, क्योंकि आप लोग दूर खड़े हैं उससे भी बात कर सकते हैं ना, तो लेटेंसी उसमें भी आ जाती है। ब्रेन के पास है ऐसा इंटरफेस कि ट्वेंटी मिली सेकंड के अंदर तक वो लोड नहीं लेता है। ट्वेंटी मिली सेकंड के अंदर आप फिफ्टीन है, ये फाइव तक चला जाता है रोड, उतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो बस वही समझिए, हर मामले में ऑलमोस्ट 99.99% केसेस में आपको एक बेटर इंटरफेस मिलेगा, आपको बेटर चार्जिंग बॉक्स मिल जाएगा, आपका हेडेक कम रहेगा, और मोबाइल से डायरेक्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन, मतलब बिना हुआ के, वो सब फ़ायदेमंद ऑप्शन साबित होगा। अब बात करते हैं, ये इतना अच्छा हो चुका है कि अब उस जगह पे आ गया कि ऑडियो क्वालिटी का बात नहीं करना, क्योंकि अगर आपका ऑडियो क्वालिटी खराब आ रहा है, या तो आप उस जगह पे जहाँ इंटरफेरेंस हो रहा है या आपने कुछ गलत किया है। अब वो ऐसा नहीं है कि मतलब ओ इसका ऑडियो बहुत अच्छा है या इसका ऑडियो बहुत ख़राब है। हाँ, प्रोफेशनल लोग आप इसमें जाके खुदाई करने का खुदाई कीजिए, लेकिन आम लोगों की आम ज़रूरतों में, आम व्लॉगर्स के, आम यूट्यूबर्स के, आम वेडिंग फोटोग्राफर्स का भी ये सबको कोई दिक्कत नहीं होने वाला। ये दोनों equipment best of the best में आता है, प्रोस्यूमर लेवल पे है, कोई लोड लेने का ज़रूरत नहीं है। तो बात है कि अब क्या कर सकते हैं, मतलब कोई भी कंपनी अब इस पर काम कर रही है और एक दो साल के अंदर ही ये इतना तेज़ी से डेवलप हो गया ये फील्ड। रोड वन जब आया था ठीक था, मतलब वाओ पहली बार था, फिर किसी को आइडिया है अरे यार दो और चैनल तो है, तो धड़धड़ा के थर्ड पार्टी सब निकालने लगी, स्टीरियो माइक्रोफोन इनपुट। उसके बाद अब देखते देखते रोड ने भी वायरलेस गो टू निकाला, जिसमें काफ़ी चीज़ का इंप्रूवमेंट किया, खासतौर पे ये बैकअप रिकॉर्डिंग। फिर DJI उसी को देख के उसमें और इंप्रूवमेंट करके ले आया। तो बच्चा अब क्या होगा, तो अब हिसाब ये समझिए कि दो ही तीन चीज़ अब बचा है। सबसे बड़ा चीज़ बचा हुआ है thirty two bit float recorder, यानी कि जो आपका जूम एफ टू करता है। तो थर्टी टू बिट का रिकॉर्डिंग का मतलब ये होता है, अगर फ्लोट ढंग से है तो इसमें जनरली दो एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर रहता है, एक हाई गेन एक लो गेन, यानी कि आपका माइक्रोफोन कभी क्लिप नहीं करने वाला। आप उसमें धीरे धीरे बात कीजिए, ऑडियो रहेगा, तेज़ से चिल्लाने लगे तो भी ऑडियो रहेगा, कभी क्लिप नहीं होना। इसमें इसलिए इसमें गेन की सेटिंग दी नहीं जाती है, क्योंकि गेन का कोई मतलब ही नहीं है। वो आपका माइक का जितना आउटपुट कैपेसिटी है उससे बड़ा उसका रिकॉर्डिंग कैपेसिटी रहता है, तो उसको लोड लेने का ज़रूरत नहीं है। ये सबसे आ, मतलब ऑडियो इंडस्ट्री में सबसे बड़ा चेंज हुआ है रिसेंटली, क्योंकि इससे पहले सिर्फ आ, मतलब अगर आप प्रोफेशनल खरीदते तो उसमें एनालॉग लिमिटर आता था, यानी कि जैसे माइक्रोफोन का सिग्नल क्लिप होने लगता था तो उसको दबा देते थे, तो काम करता था, क्लिप नहीं करने देता था, लेकिन डायनामिक रेंज खराब हो जाता। मतलब आपको लगा कि एकाएक जैसे माइक का वॉल्यूम किसी ने घटा दिया, वो एनालॉग सर्किट था, काम करता था, सिग्नल क्लिप होने से बचा लेता था, लेकिन थोड़ा गंदा फीलिंग आता था। थर्टी टू बिट हुआ कि आप लोड ही मत लो, गेन का लोड ही लेना बंद कर दीजिए। इसलिए जूम के जितने एफ सीरीज हैं सब में थर्टी टू बिट्स हैं, लोड मत लीजिए सर, आप थर्टी टू बिट हो रहा है, आपको दिमाग नहीं लगाना, तो वही सिर्फ अब बचा हुआ है। और सबसे छोटा रिकॉर्डर जिसमें थर्टी टू बिट है वो टेंटिकल सिंक है, उसमें थर्टी टू बिट आता है, वो कर दे, और उसके साथ auto gain adjustment twenty four bit output में, क्योंकि समझिए अगर आप थर्टी टू बिट का रिकॉर्डिंग कर ले रहे हैं वो तो ठीक है, आपका फाइल आ जा रहा है वो भी बल्ले बल्ले, लेकिन आपका camera नहीं रिकॉर्ड करेगा। camera में क्योंकि ऑब्वियसली यूएसबी से आप डेटा नहीं डाल रहे हैं, आप ऑडियो केबल से डाल रहे हैं, और वो बनाया गया ट्वेंटी फोर बिट का इसके लिए, मतलब रिसीविंग के लिए, तो ट्वेंटी फोर बिट का ऑटो एडजस्ट करके, क्योंकि थर्टी टू बिट में आपका डेटा है, आप गेन उसी के हिसाब से एडजस्ट करते रहिए, मेन फाइल आ रहा है, गेन एडजस्ट कर करके ट्वेंटी फोर बिट में उसको फिट कर दीजिए। तो ये इकलौता ऐसा डेवलपमेंट है जो मैं देख सकता हूँ आने वाले टाइम में कि हाँ ये एक फीचर बचा हुआ है, क्योंकि अभी भी जो लोग एफ टू खरीदे वो उनको अभी भी एक चीज़ का टेंशन नहीं, भाई मेरा आदमी चिल्ला रहा, जैसे न्यूज़ में आप लोग देखते हो आधा से ज़्यादा लोग तो बह जाते हैं, एकदम बह ही जाते हैं, तो उस के सब केसेस में ये सब ये सब रिकॉर्डर बोलता है भाई हम संभाल लेंगे, बाकी सारा रिकॉर्डर आपको थोड़ा सा दिक्कत करेगा। और हाँ, आप DJI में ये कर सकते हैं कि अगर एक माइक्रोफोन इस्तेमाल कर रहे हैं, दूसरा को सेफ्टी ट्रैक कर सकते हैं, उसे आप छः डेसिबल नीचे रख सकते हैं, जो कि ठीक है, कुछ नहीं से तो कुछ बेटर है। तो यही एक फीचर जो सबसे बड़ा फीचर जो मुझे देखने को बार बार मिल रहा है कि भाई थर्टी टू बिट ले आओ भाई, टेंटिकल सिंक भी डाल दिया, जूम भी डाल दिया, लेकिन ये DJI VJI नहीं डाले। और एक लॉकिंग लेवलियर जैक, क्योंकि प्रोफेशनल इंडस्ट्री में कभी भी आप ऐसा नहीं बोल सकते कि मैंने पिक्चर का, क्योंकि समझिए एक्टर एक्ट्रेस ऐसा नहीं होता कि बस आ गए, आपने बोला ए भाई फिर से रिकॉर्डिंग कर लो, कुछ भी टेक्स होते हैं वो सबको एकदम कंफर्म होना चाहिए। टेक्स मल्टीपल लिए जाते हैं, लेकिन आप कभी ऐसा नहीं बोल सकते अरे ये टेक में इमोशंस अच्छे आए थे लेकिन भैया ऑडियो नहीं था, वो आप नहीं कह सकते। तो उसी के लिए जितने भी प्रो इंडस्ट्री हैं सब में लॉकिंग जैक का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जैक आपका कभी नहीं होता कि जैक खुल गया, इसीलिए ये जूम एफ टू में लॉकिंग जैक है। लॉकिंग जैक अभी तक किसी भी ये आ, मतलब ट्रांसमीटर सब जो दिया जाता है, चाहे वो Rode Wireless GO II का हो या DJI mic का हो, दोनों में लॉकिंग नहीं है। ये बहुत बड़ा लिमिटेशन है कि अगर आप लेवलियर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये थोड़ा दिक्कत वाला बात है कि जैसे मान लीजिए आपने पॉकेट में डाल दिया लेवलियर का तार इधर से, लेकिन आगे पीछे आप चल रहे हैं तो खुल गया, खत्म हो जाएगा आपका काम।
तो ये एक सीरियस समस्या है जो कि प्रोफेशनल लोगों को यूज़ करने से रोक रहा है अभी भी। तो लॉकिंग जैक आ जाए। और सबसे बड़ा समस्या है ये सब लीजिएगा ज़्यादा लंबा चलेगा नहीं। क्यों नहीं चलेगा? क्या इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई दिक्कत है? नहीं। सबसे बड़ा दिक्कत है इसका बैटरी बहुत छोटा है। मतलब Rode Wireless GO II जब आया था लोग कहते कि कैसे इतना छोटा कर दिया। मैंने नीचे एक बंदे का वीडियो दिया जो इसका खोल के दिखा रहा है, एक्चुअली खाली जगह पड़ा हुआ है, तभी मैं श्योर हूँ कि इसको ही देखा, मतलब सीधा सीधा DJI ने इसी को देखा, खोला होगा, ऑब्वियसली रिवर्स इंजीनियरिंग किए होंगे। रिवर्स इंजीनियरिंग ऐसा नहीं कि इन्होंने इसकी technology चुराई, देखा कि अच्छा आप कैसे बनाए हो, तो इसको खोल के देखा आधा जगह खाली पड़ा हुआ है, बैटरी बहुत छोटा है, मतलब इससे बड़ा बैटरी रोड दे सकता था, आधा जगह में सिर्फ फोम भरा पड़ा है, खाली जगह था। और ये बैटरी एक वाट आवर के आसपास का है, पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन, हाँ, पॉइंट नाइन वाट आवर का है। और बैटरी कनेक्टर से नहीं है, सोल्डर्ड है, तो यानी कि बैटरी रिप्लेस करना बड़ा समस्या है। ये आप लोग देख सकते हो कि जो लोग छोटे-छोटे वो ईयरबड्स खरीदते हैं, ज़्यादा लंबा नहीं टिकता, कुछ ही साल के अंदर, कुछ साल भी कहना गलत हो जाएगा, दो-दो साल भी किसी तरह से लोगों का चल रहा है भाई, नहीं टिक रहा है। तो कारण क्या है? सेल जितना छोटा होगा उतना जल्दी वो डिग्रेड करेगा। यही सेल अगर मान लीजिए वन वाट आवर के जगह पे अगर मान लीजिए वन पॉइंट फाइव का होता है या टू वाट का होता, वो उससे दुगना तीन गुना चलता लॉन्जिविटी में। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या है कि ये सब इक्विपमेंट आप खरीद लीजिए, ये ऐसा नहीं होगा जैसे कि आपका जूम एफ टू है, क्योंकि एफ टू में ट्रिपल ए बैटरी लगता है, वो आप बदल सकते हो। मेरा यहाँ पे मैं जूम एच वन एन इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस्तेमाल करता हूँ, डबल ए बैटरी लगता है, ट्रिपल ए, ट्रिपल ए लगता है। तो ये समझिए, ये यूज़र रिप्लेसेबल हो जाना बैटरी के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रिचार्जेबल ये बात अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ईजी टू यूज़ है, लेकिन उसे ऐसा बनाए कि पब्लिक कर, और आप बोले वाटर प्रूफिंग तो है नहीं इसमें, कि क्योंकि अगर एक्शन कैम में भी रिप्लेसेबल बैटरी आता है, तो ये एक थोड़ा सा वीक पॉइंट है। इसी सब के चलते आप ये सब में इक्विपमेंट को प्रोफेशनल लोग नहीं छूना चाहते, क्योंकि मान लिया आपने आज खर्च कर दिया तीस चालीस हज़ार, कोई सस्ता चीज़ तो है नहीं, आपने खर्च कर दिया, पता चला एक साल के बाद ही अरे यार बैटरी तो ज़्यादा देर टिक नहीं रहा। हाँ, थैंकफुली ये सारे इक्विपमेंट जो बात कर रहा हूँ सब में है कि यूएसबी लगा के आप कंटिन्यूसली रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, उसकी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, लेकिन कर सकते हैं। तो बात वही है कि ये तीन ही चीज़ अब मुझे दिख रहा है कि पहला thirty two bit float recording करो, फाइनली इस लेवल पे आओ, फिर लॉकिंग लेवलियर दो, जाकि जो लोग लेवलियर को प्रोफेशनली इस्तेमाल करना चाहते हैं या हाई एंड, क्योंकि लेवलियर माइक बहुत महंगे महंगे आते हैं, ढंग के तीन साढ़े तीन लाख के आते हैं, अब उतना महंगा भी आता है, तो बात है कि वो सब अगर इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो सब में लॉकिंग आता है, लॉकिंग लगाना पड़ेगा। यूज़र सर्विसेबल बैटरी होना चाहिए भाई, क्योंकि बैटरी ही वीक लिंक है, सब चीज़ आपका चलता रहेगा, एक साल तक आप पूरा दबा के यूज़ करेंगे। क्योंकि मुझे खरीदना है, मेरा यहाँ माइक्रोफोन रहता है तो ये बैकग्राउंड नॉइज़ थोड़ा ज़्यादा कैप्चर करता है, मैं यहाँ लगाना चाहता हूँ, तीस हज़ार का लग भी जाएगा, लेकिन बात है कि मुझे, क्योंकि मैं डेली दो वीडियो बना रहा हूँ तो लगता नहीं कि ज़्यादा साल चलने वाला, साल भी छोड़ दीजिए, मैं खुशकिस्मत रहूँगा एक साल से पूरा अगर कर लिया तो करना पड़ेगा, लेकिन आप समझ सकते हैं कि बार बार बैटरी बदलना मुश्किल है, प्लस सोल्डर किया हुआ है, बैटरी सोल्डर किया हुआ है, तो यही बस भविष्य में मुझे उम्मीद है कि ये तीन फंक्शंस आ जाएं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि अब ऐसा आ गया कि अब आपको लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, आप खरीदिए, अगर आपको कुछ दिक्कत हो रहा है तो या तो आप डिफेक्टिव प्रोडक्ट मिल गया या आप कुछ गलत कर रहे हैं, इसके सिवा और कुछ नहीं होने वाला। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन DJI microphone के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे तो शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।